फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम जानेंगे mera ration App के बारे में। Mera ration App एक ऐसा ऐप है जिस ऐप के माध्यम से आप खुद अपना registration कर सकते हैं, अपने ration card को एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांसफर कर सकते हैं और कहीं से भी आप अपना राशन प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही इस ऐप के माध्यम से आप अपने आधार कार्ड को ration card से लिंक कर सकते हैं और आपने कितना राशन लिया उसका सारा ट्रांजेक्शन भी आप इस ऐप के माध्यम से देख सकते हैं। मैं पीसी उपाध्याय digital duniya A2Z में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम जानेंगे mera ration App के बारे में, किस प्रकार से आप इस ऐप को डाउनलोड करेंगे, कैसे आप इस ऐप में registration करेंगे और कैसे आप इस ऐप को यूज करेंगे। तो आइए सीधे हम चलते हैं गूगल प्ले स्टोर में, किस प्रकार से आप इस ऐप को सबसे पहले डाउनलोड करेंगे।
तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए हम गूगल प्ले स्टोर में टाइप करेंगे Mera Ration App। तो जैसे ही आप यहाँ पर Mera Ration App टाइप करेंगे तो उसके बाद आपके सामने यह ऐप डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए इंस्टॉल में हम क्लिक करेंगे। सबसे पहले इस ऐप को हम अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर आपको देखिए ग्रीन कलर का इंस्टॉल बटन दिख रहा होगा, इसमें हमने जैसे ही क्लिक किया तो Mera Ration App देखिए हमारे सामने इंस्टॉल हो रहा है। आप ध्यान रखिएगा ये जो ऐप है ये 25 एम बी का है, तो आप इसी ऐप को डाउनलोड कीजिएगा। तो देखिए ये हमारे मोबाइल में ऐप डाउनलोड हो रहा है और जैसे ही ये ऐप देखिए यहाँ स्कैन होने के बाद हमारे सामने आएगा तो यहाँ पर हम ओपन बटन में क्लिक करेंगे और ओपन करते ही यहाँ देखिए हमारे सामने ये कुछ अनुमति मांग रहा है, तो हम इसे अलाउ कर देंगे और उसके बाद देखिए Mera Ration App हमारे सामने ओपन हो चुका है और ये इसकी होम स्क्रीन है। तो इसके होम स्क्रीन में यहाँ पर देखिए अलग-अलग टैब दिए गए हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं registration टैब की, और ये registration टैब इसीलिए है अगर आप कहीं पर अन्यत्र जा रहे हैं, किसी अन्य राज्य में जा रहे हैं, तो आप इस registration के माध्यम से, इस ऐप के माध्यम से उस राज्य में भी अपना राशन ले सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ पर सबसे पहले registration में क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना ration card नंबर डालना होगा। तो यहाँ देखिए एंटर ration card, तो यहाँ पर हम अपना ration card नंबर डालेंगे और उसको सबमिट कर देंगे। तो जैसे ही देखिए O N O R C registration का ये यहाँ पर हमारे सामने टैब ओपन हुआ है, तो हमने यहाँ पर अपना ration card का नंबर डाला और ration card का नंबर डालते ही नीचे देखिए सबमिट बटन है, तो इस सबमिट बटन को हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक किया तो देखिए हमारे पास यहाँ पर कार्ड नंबर और उसके बाद हमारा स्टेट क्या है, हमारा डिस्ट्रिक्ट क्या है, स्कीम क्या है और हमारा एड्रेस क्या है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई। साथ ही नीचे देखिए यहाँ पर हमारे कार्ड में जो मेंबर्स हैं उनकी डिटेल भी आपको यहाँ पर नीचे दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर देखिए आप जिन जिन मेंबर का ration card ट्रांसफ़र करना चाहते हैं किसी अन्य स्टेट में, उनको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद जहाँ पर हमें अपना ration card ट्रांसफ़र करना है, जैसे हमने देखिए यहाँ पर दिल्ली स्टेट सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद हम यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद माइग्रेशन पीरियड कब तक, तो सबसे पहले यहाँ पर हमें देखिए सेलेक्ट में क्लिक करके मंथ सेलेक्ट करना है और उसके बाद राइट साइड में हमें यहाँ पर देखिए सेलेक्ट में क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। हमने जून 2022 सेलेक्ट कर लिया और इसके बाद हमें यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है और आगे देखिए माइग्रेशन रिमार्क्स, किस लिए आप माइग्रेट कर रहे हैं, आपको राशन दूसरे स्टेट में क्यों लेना है, तो यहाँ पर उसके कारण आप किस चीज़ के कारण माइग्रेशन कर रहे हैं वो यहाँ पर आपको फीड कर देना है। तो देखिए सेलेक्ट कर लिया हमने और अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। उसके बाद सबमिट में क्लिक करेंगे। तो जैसे ही सबमिट में क्लिक करेंगे तो आपका जो ration card है वो वहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हम जो मेंबर है, अभी हमने चार मेंबर सेलेक्ट किए, हम इसमें से दो मेंबर को डीसेलेक्ट भी कर सकते हैं। जितने मेंबरों का आप राशन दूसरे स्टेट में लेना चाहते हैं उतने ही आप सेलेक्ट करेंगे और ये सारी डिटेल फिल करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। तो इस प्रकार से हम अपने ration card को किसी अन्य स्टेट में बहुत ही आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये देखिए पहला जो यहाँ पर टैब था registration का। अगला है नो your entitlement. क्या आप इंटाइटलमेंट हैं या नहीं है ration card के लिए, इंटाइटल हैं अथवा नहीं है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर पुनः अपना ration card नंबर डालना होगा और उसके बाद यहाँ पर सबमिट बटन में हम क्लिक करेंगे तो हम जान सकते हैं कि क्या हम इसके लिए इंटाइटल हैं अथवा नहीं है। तो देखिए सबमिट बटन में क्लिक किया तो यहाँ पर हमारे सामने सारी डिटेल आ जाएगी, चाहे आप ration card के नंबर से करें इसको सर्च या आधार नंबर से। तो देखिए कितना आपको मिलेगा, व्हीट जो है आपको देखिए दो रुपये की दर से बारह किलो मिलेगा और राइस आपको तीन रुपये की दर से आठ किलो यहाँ पर मिलेगा। तो कितना आपको राशन मिलेगा, आप कितने के लिए इंटाइटल्ड हैं, तो इसके बारे में भी आप नो your entitlement से जान सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना ration card या आधार कार्ड डालना पड़ेगा। तो हर माह आपकी जो भी यहाँ पर लिमिट होगी वो आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो इस प्रकार से ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण टैब है, इस टैब के माध्यम से हम आसानी से जान सकते हैं। तो देखिए ये क्या था टैब, नो your entitlement. तो यहाँ पर हमें अपना सिंपली ration card नंबर डालना होगा या देखिए हम आधार नंबर से भी यहाँ पर अपनी डिटेल जान सकते हैं। तो देखिए अगर हम यहाँ पर आधार नंबर में अगर हमारा इंटाइटल्ड नहीं है तो यहाँ पर उसके बारे में भी बता देगा। अगला ऑप्शन है नियर बाई राशन शॉप्स। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें जीपीएस सेटिंग को इनेबल करना होगा। सेटिंग में जाकर के हम अपनी लोकेशन को इनेबल कर लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए हम अपने आसपास के जो भी राशन की दुकानें हैं, सरकारी गल्ले की दुकानें, वो आसानी से जान सकते हैं। तो जैसे ही हमने इसमें क्लिक किया तो देखिए अपने आप ये जीपीएस के माध्यम से सारी दुकानें आपके आसपास जो भी हैं उनको दिखा देगा। और उन दुकानों में अगर आप जाना चाहते हैं, रास्ता ढूंढना चाहते हैं, तो यहाँ पर देखिए मैप भी दिया गया है। तो गूगल मैप में देखिए रेड कलर का ये आपको दिख रहा होगा। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे तो ये आपको रूट भी बता देगा कि आप उस क्षेत्र में कैसे जा सकते हैं। माना आपने अपना ration card ट्रांसफ़र करवाया किसी अन्य स्टेट में और आप नई जगह गए हैं तो आसानी से आप वहाँ का एड्रेस जान सकते हैं। साथ ही देखिए जैसे ही हमने इसमें टैप किया तो गूगल मैप हमें यहाँ पर देखिए इसका रास्ता भी बता देगा और कैसे जाना है, कितना टाइम लगेगा, ये सारी डिटेल इसके माध्यम से यहाँ पर आपको उपलब्ध हो जाएगी। तो ये भी इस ऐप का एक बहुत ही अनूठा फीचर है जिसके माध्यम से आप नई राशन की दुकान को बहुत ही आसानी से खोज सकते हैं। तो ये है नियर बाय राशन शॉप्स। फिर हम इससे बैक जाएंगे तो देखिए एक अगला इसका जो चौथा टैब है वो है O N O R C, one nation one ration card states. तो कौन कौन से स्टेट्स हैं, देखिए यहाँ पर जो ग्रीन कलर से स्टेट दिए हैं वो सारे के सारे स्टेट्स जो हैं one nation one ration card से जुड़ चुके हैं। तो केवल दो स्टेट अब ऐसे बचे हैं जो अभी तक इस योजना से नहीं जुड़े हैं। बाकी आप पूरे भारत में कहीं पर भी अपने ration card को ट्रांसफ़र कर सकते हैं और अपना राशन किसी भी स्टेट से ले सकते हैं।
तो ये देखिए O N O R C state states से हम इसके बारे में जान सकते हैं। और जिस स्टेट के बारे में आप जानना चाहते हैं उसकी डिटेल तो उसमें टैप करेंगे तो देखिए यहाँ पर उसका ट्रांजैक्शन आदि सारी चीज़ें, कितना सेल क्वांटिटी है, कितनी सेल क्वांटिटी आउट हो चुकी है, इन होती है, ये सारी चीज़ें आपको किलोग्राम्स में यहाँ पर दिखाई देगी। तो सारी जानकारी उस स्टेट के बारे में आप यहाँ से जान सकते हैं। इसी प्रकार आप किसी अन्य स्टेट में जैसे ही क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप टैप करते हैं तो उस स्टेट की जानकारी आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। अभी देखिए हमने मध्य प्रदेश में जैसे ही क्लिक किया तो मार्च दो हज़ार बाईस में कुल कितने ट्रांजैक्शन हुए हैं, कुल कितने ट्रांजैक्शन आउट हुए हैं और कितनी क्वांटिटी इस स्टेट के लिए सेल क्वांटिटी है, कुल क्वांटिटी आउट हो चुकी है, लोगों को बढ़ चुकी है, ये सारी चीज़ें आप केवल एक टैब से जान सकते हैं। अगला है माई ट्रांजैक्शन। तो जैसे ही आप माई ट्रांजैक्शन में क्लिक करेंगे तो इसमें आपको सबसे पहले अपना ration card नंबर डालना होगा और ration card नंबर डालने के बाद आपको सबमिट बटन में क्लिक करना होगा। तो इसमें आप सबमिट बटन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको सारे अपने ट्रांजैक्शन यहाँ पर दिखाई देंगे कि इस महीने आपको कितना राशन मिलेगा और आप कितना राशन ले चुके हैं। तो यहाँ पर आपको पिछले छः महीने की पूरी जानकारी इस ऐप में मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए अभी जो पिछले चार माह के ट्रांजैक्शन थे वो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ये केवल दिसंबर तक के हैं। देखिए बीस नौ दो हज़ार इक्कीस, उसके बाद अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, जनवरी फरवरी का अभी तक नहीं लिया है, तो इसीलिए इसमें केवल दिसंबर तक के चार ट्रांजैक्शन दिखा रहा है। List of transaction in last six month, तो कितना आपने चावल लिया, कितना गेहूं लिया, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। देखिए चारों महीने आपने आठ आठ किलो चावल लिया है और बारह बारह किलो गेहूं लिया है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर सारी जानकारी माई ट्रांजैक्शन से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपने कोई पल्स, शुगर आदि भी ली होगी तो वो भी यहाँ पर आपको दिखाई देगी। तो माई ट्रांजैक्शन से भी आप जान सकते हैं कि आपने अपना जो कोटा था वो आपने लिया है। अगला है check O N O R C eligibility, क्या आप one nation one ration card के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। तो यहाँ पर आप अपना ration card नंबर डालेंगे और सबमिट में क्लिक करेंगे, या आप आधार नंबर डालेंगे तो उसके माध्यम से भी आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ही हमने ration card नंबर डाला तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी दिख गई, कार्ड नंबर, साथ ही यहाँ पर होम डिस्ट्रिक्ट है, होम स्टेट, सारी डिटेल आपके सामने आ जाएगी और आप किस किस चीज़ के लिए एलिजिबल हैं वो डिटेल भी यहाँ पर आपको इस टैब के माध्यम से दिख जाएगी। और अगर आप इस योजना में एलिजिबल नहीं है तो यहाँ पर आपको उसका भी स्टेटस दिख जाएगा। तो एलिजिबिलिटी आप दो माध्यम से चेक कर सकते हैं, ration card के माध्यम से और आधार कार्ड के माध्यम से। तो देखिए अगला जो टैब है वो है चेक आधार सीडिंग, क्या आपका आधार कार्ड ration card से जुड़ चुका है अथवा नहीं जुड़ा है। तो इसके लिए भी आपको यहाँ पर अपना ration card नंबर डालना होगा और सबमिट बटन में क्लिक करेंगे तो देखिए हमने यहाँ पर जैसे ही अपना ration card नंबर डाला और उसके बाद सबमिट बटन में क्लिक किया तो देखिए हमारे सामने आधार सीडिंग डिटेल्स आ गई। तो पूरे परिवार का जो भी ration card में यहाँ पर जुड़े हुए व्यक्ति हैं, देखिए सभी का ये आधार सीडिंग दिखा रहा है कि यस, यानी कि सभी के आधार कार्ड ration card से जुड़ चुके हैं और हम one nation one ration card की योजना में सम्मिलित हो चुके हैं और अपने ration card को ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। तो आधार से सीडिंग यहाँ पर हम उसका स्टेटस जान सकते हैं। साथ ही हम यहाँ पर आधार नंबर में क्लिक करके आधार नंबर से भी अपना आधार सीडिंग का स्टेटस जान सकते हैं।
तो इस प्रकार देखिए इसके महत्वपूर्ण टैब हैं। अगला है यहाँ पर देखिए सजेशंस और फीडबैक। अगर कोई आपका सजेशन है तो सबसे पहले आपको अपना ration card नंबर डालना होगा, उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालना होगा और आप अपना सजेशन इसके माध्यम से दे सकते हैं। अगला टैब है लॉगिन का। देखिए ये क्या है, ऑफिशियल लॉगिन। तो ये आपके लिए नहीं है, ये जो कर्मचारी आदि हैं उन्हीं के लिए होगा। तो इसमें हम स्टेट आदि सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यूजर नेम पासवर्ड उसके माध्यम से हम जान सकते हैं, लेकिन ये हमारे लिए नहीं है। अगला है देखिए एफ पी एस फीडबैक। तो एफ पी एस जो है वो ये उनके लिए है, ये भी आपके मतलब का नहीं है। तो यहाँ पर भी आप अपनी आईडी और मोबाइल नंबर से यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं, उन ऑप्शनों में जाकर के अपना रिमार्क्स भी दे सकते हैं, लेकिन ये आम उपभोक्ता के लिए नहीं है। इसी प्रकार लेफ्ट साइड में तीन तीन डॉट है, तो देखिए उसमें क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आप अबाउट एस के बारे में जान सकते हैं, साथ ही कॉन्टैक्ट अस, तो यहाँ पर टोल फ्री नंबर भी है one double five four five. तो इसके माध्यम से आप यहाँ पर टोल फ्री नंबर में कॉल करके भी अपनी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये देखिए mera ration app जो है इसमें बहुत ही अच्छे फीचर यहाँ पर दिए गए हैं और इन फीचर्स के माध्यम से आप बहुत ही आसानी से राशन से संबंधित सारे ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हमने mera ration app के बारे में जाना। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, तुरंत आपको इसका रिप्लाई दिया जाएगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट होगी, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके सामने दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि इस प्रकार के उपयोगी और महत्वपूर्ण वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच।